हरे कृष्णा। ओम अज्ञान तिमिरंधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सास्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चादेश तारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। सभी उपस्थित भक्तों के चरणों में सादर धन्य प्रणाम, आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। श्रीमद् भगवद गीता यथारूप अध्याय संख्या एक, श्लोक संख्या पंद्रह तक हमारा विचार हो चुका है। पांडव पक्ष के योद्धा विशेषकर अर्जुन, भगवान कृष्ण और भीम अपने अपने शंख बजा रहे हैं। लेकिन शंख कैसे हैं? दिव्य शंख हैं, अद्भुत शंख हैं। और अब जो बाकी पांडव पक्ष के योद्धा और जो महारथी, खासतौर पे पांडव जो शंख बजाते हैं, उनका नाम अब बताया गया है। ये तीन श्लोक हम पढ़ेंगे इकट्ठे, सोलह, सत्रह और अठारह। और उसके साथ ही साथ बाकी जो महारथी हैं उनके द्वारा भी बताया गया है पांडवों के कि वे कैसे दिव्य शंख बजाते हैं और उन शंखों को बजाने का प्रभाव क्या होता है कौरव पक्ष के योद्धाओं और सेना पर, उसको हम चर्चा करने का अब प्रयास करेंगे। तो कहते हैं, तीन श्लोक इकट्ठे आते हैं, सोलह, सत्रह, अठारह। अनंत विजय राजा कुंती पुत्रो युधिष्ठिर नकुल सहदेव च सुघोषो मणि पुष्पकौ काश्य च परम इषु आशा शिखंडी च महारथ धृष्टद्युम्नो विराट च सात्यकी च अपराजित द्रुपदो द्रौपदेया च सर्वशः पृथ्वीपते सौभद्रश्च महाबाहु शंखः दद्मु पृथक पृथक। यहाँ कहते हैं, हे राजन, कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अपना अनंत विजय नामक शंख बजाया। तो युधिष्ठिर के शंख का नाम क्या है? अनंत विजय। और नकुल और सहदेव ने सुघोष और मणिपुष्पक नामक अपने शंख बजाए। महान धनुर्धर काशीराज काश्य च, कहते हैं परम इशु आशह। परम योद्धा थे, परम धनुर्धर थे, परम योद्धा शिखंडी, धृष्टद्युम्न, विराट, अजेय सात्यकी, जिनका एक नाम युधान भी था, अजेय सात्यकी, द्रुपद, द्रौपदी के पुत्र और सुभद्रा के महाबाहु पुत्र अभिमन्यु आदि सबने अपने अपने शंख बजाए। शंखान ददमु ददमु यानी बजाए पृथक पृथक, अपने अपने, एक दूसरे के नहीं, अपने अपने थे उनके शंख, अपने अपने रथों पे उनके अपने अपने शंख विद्यमान थे, वो वो शंख उन्होंने बजाए। तात्पर्य, संजय ने राजा धृतराष्ट्र को अत्यंत चतुराई से यह बताया कि पांडु के पुत्रों को धोखा देने और राज्य सिंहासन पर अपने पुत्रों को आसीन कराने की यह अविवेकपूर्ण नीति श्लाघनीय नहीं थी। श्लाघनीय यानी प्रशंसनीय नहीं है। ये बता रहे हैं अप्रत्यक्ष रूप से संजय यहाँ कि हे राजा धृतराष्ट्र, आप, आपने और आपके पुत्रों ने विशेष रूप से जो कुचाल, जो कुचक्र चला, पांडवों से उनका राज्य छीनने का, उनकी पत्नी छीनने का, उनका धन संपत्ति छीनने का, ये कोई बड़ी अच्छी योजना नहीं थी। इसके लिए बड़ी आपकी बुद्धिमानी की प्रशंसा नहीं की जानी चाहिए। भाई देखो जी, आपके पास ऐसा बड़ा बुद्धिमान शकुनी है जिसने ऐसी परम बुद्धि लगाकर पांडवों को हरा दिया, उनको जंगल में भेज दिया, उनकी पत्नी को जीत लिया, इत्यादि इत्यादि। ये बड़ा बुद्धिमान, बुद्धिमत्ता नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ इंगित हो रहा है कि आपके पक्ष के योद्धाओं का अब हार, उनकी जो उनकी जो दुर्गति है वो अब होने ही वाली है है ना? लक्ष्मणों से पहले ही यह सूचित हो रहा था कि इस महायुद्ध में सारा कुरुवंश मारा जाएगा। अभी तो खैर ये महाभारत की शुरुआत है भगवद गीता, क्योंकि महाभारत युद्ध के पहले ही बोली गई, तो अभी तो शुरुआत है। जब हम महाभारत पढ़ते हैं विस्तार से तो उसमें आगे जब भीष्म पर्व आएगा, द्रोण पर्व आएगा, कर्ण पर्व आएगा, इत्यादि इत्यादि, वहाँ तो संजय बड़ी स्पष्ट रूप से, यहाँ तो अप्रत्यक्ष रूप से कह रहे हैं, आगे बड़े स्पष्ट रूप से महाराज धृतराष्ट्र की भर्त्सना करेंगे, बड़ी कड़े शब्दों में निंदा करेंगे। विशेष रूप से जब उनके पक्षी योद्धा जब मारे जाते हैं कौरवों के और जब जीत, जीतने लगते हैं पांडव, तो संजय बड़ी स्पष्ट रूप से कहते हैं कि हे राजा धृतराष्ट्र, आपके ही ये कुकर्म है, आपको ही अपने कर्मों का फल ये भोगना पड़ रहा है, किसी और का दोष मैं नहीं कह सकता, है ना। यहाँ थोड़ा अप्रत्यक्ष रूप से कह रहे हैं, अभी शुरुआत है। तो कहते हैं लक्षणों से पहले यह सूचित हो रहा था कि इस महायुद्ध में सारा कुरुवंश मारा जाएगा।
भीष्म पितामह से लेकर अभिमन्यु तथा अन्य पौत्रों तक विश्व के अनेक देशों के राजाओं समेत उपस्थित सारे के सारे लोगों का विनाश होना निश्चित है, जो अब ग्यारहवें अध्याय में भी भगवान विराट रूप में बताएँगे कि सबका विनाश होगा। ये सारी दुर्घटना राजा धृतराष्ट्र के कारण होने जा रही थी, क्योंकि उसने अपने पुत्रों की कुरीति को प्रोत्साहन दिया था। तो इससे पता चलता है कि जो महत्वपूर्ण पदों पर बैठा हुआ व्यक्ति है, महत्वपूर्ण व्यक्ति है, उसका सही होना, धर्म के रास्ते पे चलना, बिल्कुल निष्पक्ष होना कितना अधिक आवश्यक है। यदि वो व्यक्ति स्वार्थी हो जाए, निजी स्वार्थ को अधिक वो महत्व दे, तो निश्चित रूप से उसके कारण जो है बड़े बड़ी दुर्घटनाएँ, बड़े बड़े डिजास्टर जिसे कहते हैं वो संसार में होते हैं। जैसे महाभारत युद्ध एक बहुत बड़ा डिजास्टर था, राजा धृतराष्ट्र की पुत्र मोह, उनकी नाकामी का ये बहुत बड़ा एक स्पष्ट उदाहरण था। चलिए आगे अब क्या हुआ, उस जो शंख बजाए गए पांडव पक्ष के योद्धाओं के द्वारा, तो हुआ उन्नीसवां श्लोक, सघोष सघोषो धातराष्ट्राणाम हृदयानि व्यदारत नभ्य च पृथ्वी चैव तुमुलो अभ्यनुनादयन्। इन विभिन्न शंखों की ध्वनि कैसी होगी? कोलाहल पूर्ण हो गई। एक बजा रहा है, फिर दूसरा बजा रहा है, तीसरा बजा रहा है, चौथा बजा रहा है, तो ही बिगुल इत्यादि, सिंह इत्यादि और चीजें भी बज रही हैं, ढोल नगाड़े। तो इन विभिन्न शंखों की ध्वनि कोलाहल पूर्ण बन गई, जो आकाश नभ च पृथ्वी चैव, आकाश और पृथ्वी के को शब्दायमान करते हुए, उनको गुंजाते हुए, जब बहुत जोर की ध्वनि होती है, जब बहुत जोर का साउंड होता है, तो गूंजता ही आवाज, पृथ्वी गूंजती है, पृथ्वी डोलती है, आकाश डोलता है, आकाश गूंजता है। तो ऐसा वहां हुआ, आकाश और पृथ्वी को शब्दायमान करते हुए धृतराष्ट्र के पुत्रों के हृदय को विदीर्ण करने लगी। धृतराष्ट्र हृदयानि विदारत, है ना, उनके हृदय बैठ गए। तात्पर्य, जब भीष्म और दुर्योधन के पक्ष के अन्य वीरों ने अपने अपने शंख बजाए थे तो पांडवों के हृदय विदीर्ण नहीं हुए। लेकिन ऐसा हमें सुनने को नहीं मिलता कि पांडवों के हृदय बैठ गए जब दुर्योधन पक्ष के योद्धाओं ने शंख बजाया। नहीं, ऐसी घटनाओं का वर्णन नहीं मिलता, किंतु इस विशेष श्लोक में कहा गया है कि पांडव पक्ष के शंखनाद से धृतराष्ट्र के पुत्रों के हृदय विदीर्ण हो गए। इसका कारण स्वयं पांडव और भगवान कृष्ण में उनका विश्वास था। तो भगवान कृष्ण के ऊपर निर्भर है सारे पांडव, विजय तो होनी ही है। परमेश्वर की शरण ग्रहण करने वाले को किसी भी प्रकार का कोई भय नहीं रह जाता है। ये सबसे पहले भक्तों का लक्षण आता है। भक्ति करने का क्या प्रभाव होता है? अभयम। व्यक्ति जो है भय रहित हो जाता है कि उसको पता है उसके रक्षक कौन है, साक्षात पूर्ण परमेश्वर, पूर्ण पुरुषोत्तम श्री कृष्ण।
परमेश्वर की शरण ग्रहण करने वाले को किसी भी प्रकार का भय नहीं रह जाता, चाहे वो कितनी ही विपत्ति में क्यों ना पड़ा हो। तो बड़ी से बड़ी विपत्ति में भी व्यक्ति हो, तब भी वो भगवान की कृपा से उस विपत्ति को पार कर जाता है। अथ व्यवस्थितान् दृष्ट्वा धातराष्ट्रां कपिध्वज प्रवृत्ते शस्त्र संपाते धनुरुद्य पांडव ऋषिकेशम तदा वाक्यम इदम आहा महीपते। अब जो सब हो गया, कौरव पक्ष के योद्धाओं के दिल बैठ गए, पांडव पक्ष के योद्धाओं ने खूब शंखनाद कर दिया, खूब उन्होंने शब्द गुंजायमान कर दिया पृथ्वी आकाश को। तो उस समय हनुमान से अंकित ध्वजा लगे रथ पर आसीन पांडु पुत्र अर्जुन अपना धनुष उठाकर तीर चलाने के लिए उद्यत हुआ, है ना। धातराष्ट्रान कपि ध्वज, अर्जुन के ध्वज पे कौन बैठे हैं? साक्षात बजरंग बली, साक्षात हनुमान जी उसके रथ पे आसीन हैं, है ना। तो उसमें हनुमान से अंकित ध्वजा लगे रथ पर आसीन पांडु पुत्र अपना धनुष उठाकर तीर चलाने के लिए उद्यत हुआ। प्रवृत्ते शस्त्र संपाते, धनुष है उसका बड़ा तगड़ा गांडीव धनुष, जो साक्षात ब्रह्मा जी के द्वारा बनाया हुआ धनुष है। कोई साधारण योद्धा उसको धारण नहीं कर सकता है, साधारण योद्धा उसका भार नहीं उठा सकता है। अर्जुन जैसा प्रचंड पराक्रमी वीर ही उसका वो धारण कर सकता है। तो कहते हैं अर्जुन उस धनुष को उठाकर तीर चलाने के लिए उद्यत हुआ। हे राजन, है ना, हे राजन, धृतराष्ट्र के पुत्रों को व्यूह में खड़ा देखकर अर्जुन ने श्री कृष्ण से ये वचन कहे। ऋषिकेशम तदा वाक्यम इदम आहा महीपते। ये पृथ्वी के पालक धृतराष्ट्र महाराज, तो अर्जुन ये वाक्य कहता है भगवान कृष्ण से। तात्पर्य, युद्ध प्रारंभ होने ही वाला था। उपयुक्त कथन से ज्ञात होता है कि पांडवों की सेना की अप्रत्याशित व्यवस्था से धृतराष्ट्र के पुत्र बहुत कुछ निरुत्साहित थे। उनको इतना विश्वास नहीं था, इतना उन्होंने नहीं सोचा था कि इतनी बड़ी सेना लेकर और इतने सुंदर ढंग से वे अपनी सेना को व्यवस्थित करेंगे। कौन? पांडव। ये दुर्योधन और बाकी उनके पक्ष के अन्य योद्धाओं को इसका विश्वास नहीं था, लेकिन बड़ी सुंदर व्यवस्था होगी, बहुत सारी सेना आ गई, तो बेचारे हतोत्साहित हो गए, निरुत्साहित हो गए, क्योंकि युद्ध भूमि में पांडवों का निर्देशन भगवान कृष्ण के आदेशानुसार हो रहा था। मूल कारण क्या है? भगवान कृष्ण को निर्देशित कर रहे थे। भगवान कृष्ण ऋषिकेश हैं। अर्जुन की ध्वजा पर हनुमान का चिन्ह भी विजय का सूचक है, क्योंकि हनुमान ने राम और रावण युद्ध में श्री राम की सहायता की थी, जिससे श्री राम विजयी हुए थे। तो वही हनुमान अब अर्जुन की सहायता करने के लिए आए हैं। भगवान कृष्ण साक्षात राम हैं है ना? तो इस समय अर्जुन की सहायता के लिए उनके रथ पर राम और हनुमान दोनों उपस्थित हैं। राम कौन है? कृष्ण राम है। वहाँ कृष्ण साक्षात राम है और जहाँ भी राम रहते हैं, वहाँ उनके नित्य सेवन, सेवक हनुमान रहते हैं और उनकी नित्य संगनी वैभव की देवी सीता लक्ष्मी, वो भी साक्षात वहाँ उपस्थित रहती है। अतः अर्जुन के लिए किसी भी शत्रु से भय का कोई कारण नहीं है। इससे भी अधिक इंद्रियों के स्वामी भगवान कृष्ण निर्देश देने के लिए साक्षात वहाँ विद्यमान हैं, साक्षात वहाँ उपस्थित थे। तो इस प्रकार अर्जुन को युद्ध में, युद्ध करने के मामले में सारा सत परामर्श प्राप्त था। ऐसी परिस्थितियों में जिसकी व्यवस्था भगवान ने अपने शाश्वत भक्त के लिए की थी, निश्चित विजय के लक्षण स्पष्ट थे। तो इन सब बातों से अर्जुन के विजय के जो लक्षण हैं, वो बड़ी अच्छी तरह स्पष्टता से दृष्टिगोचर होते हैं। अगला श्लोक, दो श्लोक इकट्ठे आते हैं। अर्जुन कहना कह रहा है, समय है हमारे पास, तो अर्जुन क्या कह रहा है, आइए चर्चा कर लेते हैं। अर्जुन उवाच सेनरो उभयो मध्ये रथम स्थापित मे अच्युत, यावत एतान् निरीक्षे अहं योद्धुकामानवस्थितान् कै मया स योद्धव्यम् अस्मिन् रणं समुद्यमे। तो अर्जुन कहता है, हे अच्युत, भगवान को बड़े विशिष्ट नाम से संबोधित कर रहा है अच्युत। अच्युत यानी आप अपने स्थिति से कभी नीचे नहीं गिरते हैं, कभी आपका पतन नहीं होता है। तो हे अच्युत, कृपा करके मेरा रथ दोनों सेनाओं के बीच में ले चले। सेनरो उभयो मध्य, दोनों सेनाओं के मध्य में ले चले, जिससे क्या होगा, वहाँ जाके क्या करना तुमने, यावत एतान निरीक्षे हम, मैंने मैं निरीक्षण करूँगा वहाँ जाके। क्या निरीक्षण करेंगे आप? मैं देखूँगा युद्ध कामान अवस्थितान, युद्ध करने की इच्छा से जो लोग आए हैं विपक्षी दल के, जो युद्ध करने की युद्ध का मान, युद्ध करने की जो इच्छा लेके यहाँ आए हैं, उनको मैं देखना चाहता हूँ, युद्ध की अभिलाषा रखने वालों को। और ये कैसा है, है ना, अस्मिन रण समुद्र में, ये जो रण है ये कैसा है, ये शस्त्रों की महान परीक्षा है। ये कोई छोटा मोटा युद्ध तो है नहीं, ये महाभारत का युद्ध है, अद्भुत युद्ध है। इसमें हम सब योद्धा, हम सब परीक्षार्थियों की तरह है, हम सब स्टूडेंट्स की तरह है, जिन्होंने इस युद्ध, इस परीक्षा में पास होना है। शस्त्रों की महान परीक्षा है, तो इनसे मुझे संघर्ष भी करना है। इनको मैं देख तो लूं, इनको मैं पहले देख लूं, है ना। एक बुद्धिमान व्यक्ति जो भी कार्य करने वाला होता है, बड़ा कार्य खासकर, सबसे पहले उसकी गहराई को नाप लेता है कि मैंने कौन सा कार्य करना है, कितना समय लगेगा, कितना समर्पण चाहिए, कितनी शक्ति चाहिए, कितना सामर्थ्य मुझमें है कि नहीं है। ये सब कुछ देखने के बाद ही एक बुद्धिमान व्यक्ति उस काम में हाथ डालता है या उस काम को पकड़ता है। तो वैसे ही अर्जुन जो है अभी इस महान कार्य में आ गया है, महान रण, महान युद्ध उनके सामने उपस्थित हो गया है और इस युद्ध में उनकी परीक्षा होनी है। तो अर्जुन भी पहले जो है अच्छी तरह इन शत्रु पक्ष के सेनाओं की विशेष रूप से वो गहराई देखना चाहता है। वो देखना चाहता है कितने कौन कौन आए हैं, क्या उनकी शक्ति का क्या गहराई है। तो ठीक है भगवत जी, इसके श्लोक जो इक्कीस बाईस श्लोक है, इनके तात्पर्य पे हम अगली कक्षा में चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।